हेलो फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे कठल की सब्जी जो कि मेरे तरीके से आप लोग इस तरह बनाएं चिक्यन मटन भूल जाएंगे तो विडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं कठल को इस तरह काटके धोकर रखें हैं इतना बड़ा बड़ा अब इसको हम उबाल लेंगे कुकर में पहले पानी दो गलास डाल दिये थे पानी गोरम हो चुका है अब हम कठल को डाल देंगे स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे और अधाटी स्पुन हल्दी पावडर डालके इसको अच्छी तरह धकन लगा देंगे और चार सिटी आने तो इसको पका लेंगे चार सिटी आ गया है अब हम कुकर का धकन खोल के देखेंगे अमर कठल अच्छी तरह सौफ्ट हुआ की नहीं कठल हमारा अच्छी तरह सौफ्ट है देखिए गयास में कढ़ाई चड़ा लिया है अब ओयल डाल देंगे कठल के सब्जी में थोड़ा सा ओयल ज्यादा डालेंगे तो सब्जी अच्छा लगेगा दोठो तजबत्ता थोड़ा सा खड़ा गरमासला चाठ्थो गयास को इस दून जाता है कि अच्छा का कलर आने तक हम प्याज को भूनेंगे और इस तरह आप एक बार जरूर ट्राय करना फ्रेंट्स आप लग तो अलग अलग बनाये होंगे लिकिन मेरे तरीके से एक बार बना कर देखिए आप लोग को अच्छा लगेगा देखिए हमारा प्याज कलर चेंज हो चुका है अब हम मसाला डाल देंगे अधरक लसुन और प्याज को पेस्ट कर लिये हैं फ्रंट्स अब इसको डाल देंगे थोड़ा से चलाएंगे मसाला को अब हम डालेंगे एक टीस्पून हल्दी पाउडर दो टीस्पून धन्या पाउडर अधा टीस्पून जीरा पाउडर थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मसाला को अच्छी तरा मिलाएंगे दो टीस्पून लाल मिस पाउडर अब हम पांच मिनिट अच्छी तरा मसाला को भूनेंगे देखिए मसला का कलर थोड़ा सा चैन्स हो चुका है फ्रेंट्स और थोड़ा सा हम भूनेंगे दो टोमाटोर को काट कर डाल देंगे टोमाटोर सोफ्ट होने तो हम इसको मसला का साथ अच्छी तरह भूल लेंगे तोमाटर हमारा अच्छी तरह सौफ्ट हो चुका है अब हम इसमें मिलाएंगे मतन मसला ये 5 रुपय में मिलता है वही वाला एक ठो डाल देंगे कठल की सब्जी में मतन मसला मिलाने से बहुत ही टेस्टी लगता है अब मसला हमारा भून चुका है अब हम कठल को इसमें डाल देंगे थोड़ी दर मसला के साथ कठल को भून लेंगे मसला के साथ कठल को हम भून लिये हैं अब एक गिलास जितना पानी डाल देंगे थोड़ा सा नमक और मिलाल लेंगे स्वाद के हिसाब से एक टिस्पुन गरम मसला उपर से डाल देंगे और अब हम डालेंगे कठा हुआ हरा धन्या पता हमारा कठल की सब्जी रेड़ी हाच चुका है देखिए कितना टेस्टी दिख रहा है आपको तो देख कर पता चल रहा है हमारा सब्ची बहुत ही टेस्टी बन चुका है फीडियो कैसा लगया है फ्रेंट कमेंट में चरूल बताएं अच्छा लगे तो लाईक सेर और सस्का करना ना भूले थाइंक यू